लेबनान के चरम 35 जंगठन हिजबुला ने इस्रेल पर 12 गाइडिन मिसाइलों से हमला कर दिया है इस हमले के बाद ये माना जा रहा है कि हमास के समर्थन में हिजबुला ने भी इस्रेल के खिलाब जंग छेर दिया मतलब इस्रेल को एक साथ दो मोर्चों पर जंग लड़नी पड़ रही है एक तरफ गाजा पट्टी से हमास के लड़ाके इस्रेल की सेना के सामने चुनोती बने है तो दूसरी तरफ लेबनान की सीमा से हिजबुला ने भी उन पर हमले शुरू कर दिये है हालकि इस्रेल ने इस बात की जानकारी नहीं दी कि लेबनान की तरफ से दागी गई बारा मिसाइलों से उसे कितना नुकसान हुआ है इस्रेल को 72 घंटे का अल्टिमेटम दे दिया था हमास और इस्रेल की जंग में दुनिया के कई ताकतवर देशों ने एक दूसरे के खलाब खेमेबंदी शुरू कर दिये क्योंकि हमास से हिसाब बराबर करने पर उतारू इस्रेल को अमेरिका और उसके दोस्तों का पूरा समर्थर मिला जबकि रूस इरान और चीन खुलकर फिलिस्तीन के साथ खड़े हो गए जिसका सीधा मतलब यह हुआ कि दुनिया दो धड़ों में बढ़ सकती है क्योंकि युक्रेन जग के बाद अलग थलग पढ़ चुके रूस और चीन ने इस्रेल और हमास की जग का रुख ही मोड कर रख दिया वो खुलकर गाजा में इस्रेल के हमलों में मारे जा रहे हैं लोगों के लिए बोलने लगे जिसने फिलिस्तीन समेथ पूरे पश्चिमेशा में उनकी पकड मजबूत कर दी और बाइडन देखते रह गए क्योंकि इन देशों के नेताओं ने बाइडन से मिलने से ही इनकार कर दिया यानि तीसरे विश्वयुद का माहौल तक बन सकता है क्योंकि इसरेल के साथ वो देश खड़े हैं जिनोंने युक्रेन जंग में रूस के खिलाफ मौर्चा खोला था यानि अमरिका, ब्रिटन, यॉरप, तक्षिन कोरिया, जापान और अस्टेलिया जबकि फिलिस्तीन के साथ रूस, चीन और करीब करीब पूरा पश्चमेश खड़ा है जिन में साओधिय अरब, इरान, जॉर्डन, लिबनान और मिस्र जैसे मुस्लिम देश शामिल है मुस्लिम देशों की नाराजगी का अंदाजा इसरेल से आई एक और खबर से लगाय जा सकता है इसरेल के मीडिया ने जावा किया कि दो दिन पहले बाइडन की यातरा के दोरान, फिलिस्तीन के राश्च्रपती महमुद अबास ने उनसे फोन पर भी बात करने से इंकार कर दिया था बाइडन दो दिन पहले इसरेल के दोरे पर गए थे जहां से वो जॉर्डन जाने वाले थे और वहां उनकी मुलाकात महमूद अबास से होनी थी लेकिन बाद में ये पूरा कारिक्रम ही रद्द हो गया था जिसके बाद दावा है कि बाइडन ने महमूद अबास से फोन पर बात करनी चाही लेकिन फिलिस्तीन के राष्टपती इसके लिए भी तैयार नहीं हुए थे उक्रेन जंग के बाद जो माहौल बना वो इसरेल और हमास की लडाई के बाद और गर्मा गया यह यूँ कहें कि अमेरिका और रूस ने तैय कर लिया कि वो खुल कर किस देश का साथ देंगे मतलब विश्वयुद की बिसाथ बिश्टी हुई दिखने लगी क्योंकि अमेरिका ने इसरेल को गाजा में घुसने की हरी जंडी दे दी जबकि वो यह जानता है कि इसरेल के गाजा में घुसते ही ऐसा विनाश हो सकता है जैसा किसी ने सोचा भी नहीं होगा लेकिन अमेरिका की मजबूरी यह है कि वो इसरेल जैसा पक्का दोस्त गवा नहीं सकता और इसलिए वो मुस्लिम देशों की नाराजगी की कीमत पर इस्राइल के साथ खड़ा है और हमास के खात्मे में इस्राइल के साथ कदम से कदम मिला कर चलने के लिए तयार है जिसका नतीज़ ये हुआ कि इस्राइल और हमास की जंग में इस्राइल, अमेरिका, ब्रिटन, यॉरप, दक्षन कोरिया, जापान और उस्टेलिया जैसे ताकतवर देशों का खेमा तयार हो गया जो साथी अरब, मिस्र, तुर्की, लेबनान, इरान, पाकिस्तान, रूस और चीन के सामने खड़े हैं यानि अमेरिका के खिलाव बोलने वाले देशों में मुस्लिम देश तुर्की भी शामिल है जबकि नेटों में तुर्की अमेरिका के साथ है और अमेरिका के खड़े ईरान और सौदी अरब के बीच सारा जगड़ा ही शिया और सुनी मुसल्मानों का था लेकिन जैसे ही बात इसराइल से लड़ने की आई बाजी पलट गई और इरान और साओधी अरब एक हो गई और अमेरिका की पश्चमेश्या में पकड़ ढीली पड़ती दिखी क्योंकि आज की तारीख में पश्चमेश्या में उसका केवल एक ही दोस्त है और वो दोस्त इसराइल है जो हर तरफ से मुस्लिम देशों से घिरा है क्योंकि इसराइल की सीमाएं मिस्र, जॉर्डन, सिरिया, लिबनान और फिलिस्तीन जैसे देशों से लगी है और ये सभी देश मुस्लिम है जहां अमेरिका का किसी ना किसी तरह से दखल है कि यहां से वो पच्चिमेश्चा में इरान को पैर प्हलने से रोक रहा है लेकिन हमास और इसरेल की जंग के दौराद इरान ने अमेरिका और इसरेल के खलाफ ऐसा माहौल बनाया कि अमेरिका की पच्चुमेश्चा में सालों पुरानी पकड़ कमजोर पड़ गई क्योंकि इरान ने अमेरिका का साथ लाने का प्लैन फेल कर दिया और हमास से जंग के कुछी दिन बाद साथ लाने का प्लैन फेल कर दिया मतलब इरान का प्लैन काम कर गया और अमेरिका का प्लैन फेल हो गया वैसे इरान ने ये माहौल यरूशलम की अल-अक्सा मस्जित पर हमले के बाद ही बनाना शुरू कर दिया था और मुस्लिम देशों की गोलबंदी शुरू कर दी थी क्योंकि इस्राइल के तीन पड़ोसी सिरिया, लिबनान और जॉर्डन मुस्लिम देश हैं इसके लाबा इरान ने अपने पड़ोसी देशों तुर्की, पाकिस्तान और अफगानिस्तान को भी इस्राइल के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश शुरू कर दी थी क्योंकि ये देश भी मुस्लिम देश है इसके लाबा खाड़ी देश, UAE और साओधी अरब के साथ भी इरान ने अपना रिष्टा सुधारा जैसे हमाज से इसराइल की जंग शुरू हुई इरान खुल कर मैदान में आ गया और दुनिया दो तुकणों में बठने लगी क्योंकि इरान ने इसराइल को गाजा पर हमले रोकने की चेताव नहीं दिये और उसे धमकी दी कि अगर इसराइल ने हमले नहीं रोके तो फिर हर मोर्चे पर जंग शुरू हो सकती है और इसराइल के खलाब जंग के कई मोर्चे खुल सकते हैं क्योंकि इरान जानता है कि उसने जिस हेजबुला को बनाया है वो इसरेल की सीमा से लगे लेण आन, सीरिया, जॉर्डन और फिलिस्तीन में सक्री है यानी इसरेल पर चारों तरफ से हमला हो सकता है का जा रहा है कि हिस्बुल्ला के दम पर ही ऐरान के राष्टपती ने इसरैल को धमकी दी और दो टूप बोल दिया कि मुस्लिम देश गाज़ा में हो रहें वार्ड क्राइम का बदला लेंगे और इरान के राष्टपती अमेरिका पर भी भड़के और साफ साफ बोल दिया कि इसरेल ने गाजा में जो किया उसमें अमेरिका भी भागीदार है वैसे तो इरान जंग के पहले ही दिन से इसरेल पर भड़क रहा है लेकिन गाजा के अल-एहली अस्पिताल पर रॉकेट गिरने के बाद तो इरान का पारस साथवे आसमान पर पहुंच गया अल-एहली अस्पिताल में रॉकेट गिरने के बाद पांच सो से ज़्यादा लोगों की मौत का दावा किया गया गया जिसमें तीसरे विश्वयुद के मौहाने पर खड़ी दुनिया पर संकट बढ़ गया क्योंकि इस घटना ने दो गुटों में बटी दुनिया का जगड़ा और बढ़ा गया अल-एहली अस्पिताल में हजारों शर्णार्टी थे जो रॉकेट गिरने के बाद लगी आग का शिकार हो गय थे जिसके बाद फिलिस्तीन ही नहीं इरान, जॉर्डन, लिबिनान और सौधियरब जैसे देश इसरेल पर भड़क गय थे क्योंकि उनका गयना था कि अल-एहली अस्पिताल पर इसरेल का ही रॉकेट गिरा था जबकि इसरेल ने एक वीडियो जारी करके दो टूक बोल दिया कि अस्पिताल पर फिलिस्तीन की मिसाइल गिरी थी जिसका टागेट इसरेल था लेकिन मिसाइल मिसफाइर होकर गाज़ा के ही अस्पिताल पर गिर गए इरान को अमेरिका पर निशाना साधने का मौका इसलिए भी मिला क्योंकि अस्पिताल पर रॉकेट बाइडन के इसरेल दोरे से कुछ गंटे पहले ही गिरा और बाइडन ने इसके लिए इसरेल को जिम्मदार नहीं ठहराया और इसी बात से पश्चमेशिया में अमेरिका के खिलाफ माहौल इतना बिगड़ गया कि जॉर्डन और फिलिस्तीन ने बाइडन से मुलकात ही कैंसल कर दी यानि इरान की पश्चमेशिया में अमेरिका को कमजोर करने की मुहिम रंग लाती दी ने रूस और चीन की पश्चमेशिया में एंट्री को आसान कर दिया और उनकी अमेरिका समेथ पश्चमी देशों को घेरने की रणनीती काम्याब होती दी हमास और इस्रेयल की जंग के बीच पश्चिमेशिया पहुंचे चीन के राजदूत ने खुल कर फिलिस्तीन के समर्तन में बयान दे दिया और गाजा में मारे जा रहा है फिलिस्तीन के नागरिकों के साथ खड़ा हो गया क्योंकि पश्चमेशिया पहुंचे चीन के राजदूत ने बयान दिया कि मौझूदा हालात इसलिए हुए क्योंकि किसी ने फिलिस्तीन के नागरिकों के अधिकारों के बारे में नहीं सोचा यानि जैसे ही चीन ने देखा कि लोहा गर्म है उसने हथोड़ा मार दिया और पश्चमेशिया में अमेरिका के खिलाफ माहौल बनाना शुरू कर दिया क्योंकि अमेरिका गाज़ा में हमास के अंत के लिए जमीन और आस्मान से हमले के पक्षमे है जबकि अमेरिका और इसरेल दोनों जानते हैं कि गाजा में केवल हमास के लड़ाकों की ही नहीं आम लोगों की भी मौत हो रही है क्योंकि हमास के ठिकाने रहाइशी इलाकों में हैं जिन पर इसरेल की मिसालें गिरते ही आसपास जबरदस्त बरबादी होती है आम लोगों की भी जान चली जिसके बाद पश्चिमेशिया के मुस्लिम देश इसरेल और अमेरिका दोनों पर बरस पड़े यानि चीन पश्चिमेशिया में जो करना चाहता था वो उसमें काम्याब होता नजर आया क्योंकि चीन अमेरिका को कमजोर करने के लिए पूरे के पूरे पश्चिमेशिया को इसरेल के खिलाव खड़ा करना चाहता है जिसके लिए उसने इरान को हत्यार बनाया और सौधी अरब और यूएई से उसकी दोस्ती करवाई यानि चीन ने पश्चिमेशिया में घुसने के लिए इरान को रास्ता बनाया और इरान ने इसरेल के तीन पड़ोसी सीरिया, लिबनान और जॉर्डन को अपने साथ खड़ा कर लिया यानि पश्चिमेशिया के ये देश चीन की विस्तारवादी नीति का हिस्सा बन गए। जिसमें युक्रेन से जंग लड़ रहे रूस ने भी उसका साथ दिया। इन हमास और इसरेल की जंग छिड़ता ही पिक्चर बिल्कुल साफ होती निज़र आई क्योंकि ये साफ होने लगा कि दुनिया दो हिस्सों में बढ़ चुकी है। और जपान के आस पास भी मिसाले दाखता रहता है। इसरेल के रक्षा मंत्री योव गलान्ट से फोन पर बात की और उन्हें सैन ने मदद देते रहने का भरोसा दिया। अमेरिका लगातार इसरेल को अपने घातक हत्यार देने में जुटा है। और इसके लावा उसके तीन जंगी जहाज भी मुमद्य सागर में इसरेल की मदद के लिए तयार है। खबरे के इस बातचीत में अमेरिकी रक्षमंत्री लॉइड आस्टिन ने योव गलान्ट को ये भरोसा दिया कि जल्द ही इसरेल के लिए खतरनाग हत्यारों की बड़ी खेप भेजी जाएगी।